स्रजन कोशल का इतिहास है भारत का इतिहास हमारे सामुद्री सामर्थ का इतिहास है सेंकड़ो वस पहले जब ऐसी टेकनोलोजी नहीं थी जब ऐसे समसादन नहीं थे तब उस जमाने में समंदर को चीर कर हमने सिंदु दुर्ग जैसे कितने ही कीले बनवाए भारत का सामुद्रिक सामर्त हजारों साल पूराना है गुजरात के लोथल में मिला सिंदू गाटी सब्रता का पौर्ट आज हमारी बहुत बड़ी विरासत है एक समय में सूरत के बंदरगा पर असी से जादा देशों के जहाज लंगर डाल कर रहा करते थे चोल सामराज्य ने भारत के इसी सामर्त के बलबुते दक्षिन पुर्वे एशिया के कितने ही देशों तक अपना व्यापार फैलाया और इसलिए जब विदेशी ताकतों ने भारत पर हमला किया तो सब से पहले हमारी इस सक्ति को निशाना बनाया गया जो भारत नाव और जहाज बना लेके मशूर था उसकी ये कला ये कौशल सब कुछ ठप कर दिर गया गया और अब और जब सामरी ने समंदर पर अपना नियंतर खोया हमने अपनी सामरी का अर्थिक्ता कज़्वी खो दी इसलिए आज जब भारत विक्सित होने के लक्ष पर चल रहा है तो हमें अपने इस खोये हुए गवरव को फिर से पाकरके ही रहना है इसलिए ही आज हमारी सरकार भी इससे जुड़े हर ख्षेत्र पर फोकस करते हुए काम कर रही है आज भारत ब्लू एकोनामी को अबुद्पुर्व प्रोथसान दे रहा है आज भारत सागर माला के तहट पोर्ट लेट डवलप्मेंट में जुटा है आज भारत मेरिटाइम वीजन के तहट अपने सागरों के पूरे सामर्त का इस्तमाल करने के और तेज गती से बढ़ रहा है मर्चन शिपिंग को बढ़ावा देने के लिए भी सरकार ने नयम बनाए है सरकार के प्रयासों से बीते नव वर्षों में भारत में स्री फेरर्स की संख्य में 140 प्रतिशत से ज़्यादा बड़ोती हुई है मेरे साथियों ये भारत के इत्यास का वो कालखन है जो सिर्फ 5-10 साल का नहीं बलकि आने वाली सदियों का भविश लिखने वाला है दस वर्ष से भी कम के कालखन में भारत दुनिया में दसवे नंबर के आर्थिक ताकत से बढ़कर पांचवे नंबर पर पहुँँच गया है और अब बहुत तेजी से तीसरे नंबर के आर्थिक महाशक्ति बनने की तरफ आज भारत अग्रसर है आज देश विश्वास और आत्म विश्वास से भरा हुआ है आज दुनिया को भारत में विश्व मित्र का उदय होता दिख रहा है आज स्पेस हो या फिर समंदर हर जगह दुनिया को भारत का सामर्त दिख रहा है आज पूरी दुनिया भारत मिडलिस्ट यूरोप एकनोमिक कोरिडोर की चर्चा कर रही है जिस 25 रूट को अतीत में हमने खो दिया था वो अब फिर से भारत की सम्रुद्धी का ससकता आधार बनने जा रहा है आज मेड इन इंडिया की चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है कि तेज़स विमान हो या किशान ड्रोन यूपी अई सिस्टिम हो या फिर कंदरयान तीन हर जगह हर सेक्टर में मेड इन इंडिया की धुम है आज हमारी सेनाओं की अधृकतर जरुरतें मेड इन इंडिया अस्त्र सस्त्र से ही पूरी की जा रही है देश में पहली बार ट्रांस्पोर्ट एरक्राप का निर्माण शुरू हो रहा है पिछले साल ही मैंने कोची में स्वधेशी एरक्राप केरियर आइनेस विक्रांद को नौसना में कमिशन किया था आइनेस विक्रांद मेकिन इंडिया आत्मंदिर भर भारत का एक ससक्त उदाहारण है आज भारत दुनिया के कुछ गुणे चुने देशों में है जिसके पास ऐसाथ सामर्त है साथियों बीते वर्षों में हमने पहले कि सरकारों की एक और पुरानी सोच को बदला है पहले कि सरकारे हमारे सिमावर्ती और समुद्र किनारे बसे गाउँ को इलाकों को अंतिम गाउँ मांती थी हमारे रक्षा मंत्री जी ने अभी उसका उलेग भी किया इस सोच के कारण हमारे तर्टियक छेत्रभी विकास से मन्चीत रहे यहां मूल सुविदाओं का भावरा आज समंदर किनारे बसे हर परिवार के जीवन को बैतर बनाना केंद्र सरकार की प्राथ्मिक्ता है यह हमारी सरकार है जितने 2019 में पहली बार फिसरी सेक्टर के लिए अलग मंत्रा नहीं बनाया हमने फिसरी सेक्टर में लगबग 40,000 करोड का निवेश किया है इस वज़े से 2014 के बाद से भारत में मचली उत्पादन 80% से जादा बढ़ा है भारत से मचली का एक्सपोर्ट भी 110% से जादा बढ़ा है अपने मचवारों के मदद करने के लिए सरकार हर संबव कोशिश कर रही है हमारी सरकार ने मचवारों के लिए वीमा कवर 12,00 से बढ़ा कर पांच अलाग किया है देश में पहली बार मचवारों को किसान क्रेडिट कार्ड का भी लाम मिला है सरकार फिसरी सेक्टर में वेल्यू चेइन डेवलप्मेंट पर भी काफी जोड़ दे रही है आज सागरमाला योजना से पूरे समुद्र किनारे में आदुनी कनेक्टिविटी पर बल दिया जा रहा है इस पर लाखों करोड रुप्य खर्च किये जा रहे है ताकि समुद्र किनारों में नए उद्योग लगे नए बिजनेस आई मचली हो दूसरा सीफूड हो इसकी पूरी दुनिया में बहुत अधिक डिमांड है इसलिए हम सीफूड प्रसेसिंग से जुड़ इंडिस्टिव पर बल दे रहे हैं ताकि मच्वारों की आई बढ़ाई जाए मच्वारे गहरे समंदर में मचली पकड़ सके इसके लिए वो नावों के आधुनिकरन के लिए भी उनको मदद दी जा रही है साथियों कौकन का ये छेत्र तो अध्भूत संभावनाओं का छेत्र है हमारी सरकार इस छेत्र के विकास के लिए पूरी प्रतिबज़ता के साथ काम कर रही है सिंदु दूर्ग, रत्नागिरी, अलिबाग, परभणी और धाराशिव में मेडिकल कॉलेज खुले है चीपी हवाई एड़ा शुरू हो चुका है दिल्ली मुंबई इंडिस्टिल कॉलिडोर मानगाउं तक जुढ़ने वाला है यहां के काजू किसानों के लिए भी विशेष योजना बनाई जा रही है समुद्री तटपर बसे रिहाईसों के खेत्रों को बचाना हमारी प्राफ्पिक्ता है इसके लिए मेंगरूस का दायरा बढ़ाने पर बल दिया जा रहा है केंदर सरकार ने इसके लिए विशेष मिश्ची योजना बनाई है इसमें मालवन, अच्रा, रत्नागिरी, देवगड, विजेदूर, सहीद, मारस्त्र की अनेक साइट्स को मेंगरूम मनेजमेंट के लिए चुना गया है साथियों, विरासत भी और विकास भी यही विक्सिद भारत का हमारा रास्ता है इसलिए आज यहां ही छेत्र में भी अपनी गवरवसाली विरासत के सवरक्षन का प्रयास हो रहा है छत्रपति भीर सिवाजी महाराच के कालखन में जो दुर्ग, जो किले बने हैं उनको सवरक्षित रखने के लिए केंद्र और राज्य सरकार संकल पित्था है कोकन सहीत पुरे महाराच में इन धरोहरों के सवरक्षन पर सैंकडों करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं हमारा प्रयास है कि पुरे देश से लोग अपनी इस गवरव साली विरास्तों देखने आए इसे इस शेत्र में टुलिजम भी बड़ेगा रोजगार स्वरोजगार के नए आउसर भी बनेगे साथियों यहां से हमें अब विक्षित भारत की आत्रा और तेज करनी है ऐसा विक्षित भारत जितमें हमारा देश सुरक्षित समृद्ध और सक्ति साली हो शके और साथियों आम तोर पर आर्मी डे ऐर्फोस डे नेवी डे कि दिली में मनाए जाते रहे हैं और दिल्ली बे जो आस पास के लोग हैं वो उसका हिस्सा बनते थे और ज़्यादा तर इसके जो चीफ होते थे उनके घर के लोन में ही जित कारकम होते थे मैंने उस परंपरा को बढ़ला है और मेरी कोशिश है कि चाहे आर्मी डे हो नेवी डे हो या एरफोस डे हो देश के अलग-अलग भाहिस्सों में हो और उसी योजना के तहर इस बार का नेवी डे इस पवित्र भूमी पर हो रहा है जहां पर नेवी का जन्म हुआ था और मुझे थोड़ी समय पहले बता रहे थे कुछ लोग कि बुले पिछली सब्तां से हज़ारों की तादार में लोग आ रहे हैं इस हल्चल के कारण मुझे पक्का भी स्वास है कि अब देश के लोगों का इस भूमी की प्रतिया आकर्शन बढ़ेगा